अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर में देखने जा रहे हैं कि साइंस बेस्ड स्टोरी बुक्स बच्चों को हम कैसे शुरू कराएंगे क्लासरूम में, और उसमें देखेंगे कि जो एलिमेंट है Emotional Engagement का वो क्या है और हम उसे कैसे इन्हेंस कर सकते हैं। सवाल क्या आता है, by using relatable and entertaining story elements at the background for science word can we increase children emotional engagement. मतलब क्या है इसका कि अगर हम बच्चों के लिए वो कहानियाँ लेकर आएँ साइंस से रिलेटेड और वो वोकेबलरी यूज़ करें जो ज़्यादा इंगेजिंग हो, रिलेटेबल हो और एंटरटेनिंग हो, तो क्या बच्चों की Emotional Engagement उन कहानियों में, उन टॉपिक में बढ़ जाती है। Emotional Engagement का फ़ायदा ये होता है कि अगर बच्चे इमोशनली इंगेज हो जाएं किसी कहानी में तो वो कहानी को आखिर तक सुनने के लिए भी तैयार हो जाते हैं और पढ़ने के लिए भी तैयार होते हैं। क्या चीज़ें हैं कहानी के अंदर जो बच्चों में Emotional Engagement या बच्चों को इमोशनली हुक इन कर सकती हैं, एंकर कर सकती हैं। हमारे पास इंक्लूड है जनाब, प्लॉट है, करेक्टर है, सेटिंग है, और वो ऐसी हो जो रिलेटेबल हो, सिग्निफिकेंट हो बच्चों के लिए और उनको पढ़ के उनको मज़ा आए, तो डेफिनेटली बच्चे इमोशनली इंगेज होते हैं। साइंस स्टोरी बुक्स में जो हमारे पास कैप्टिवेटिंग स्टोरी होती है उसके अंदर बहुत सी ऐसी टर्म्स होती हैं, डेफिनेशंस होती हैं, ऐसे आइडियाज़ होते हैं जो कि हम Emotional Engagement के तौर पर उनको इस्तेमाल कर सकते हैं। और उनमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है ना सिर्फ उसकी नरेशन का बल्कि तसावीर का, कि तसावीर कितनी इंटरेस्टिंग है, कितनी अच्छी हैं, कितनी क्लियर हैं और कितनी ज़बरदस्त क्वालिटी की हैं। अगर आप किसी भी कहानी की किताब को ये देखना चाहते हैं कि आया ये इमोशनली इंगेज करेगी मेरे क्लास के बच्चों को या नहीं, तो ये चीज़ें हैं, इनको हम देखते हैं। आप एग्जामिन कर सकते हैं बच्चों को बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू से। आप डिटर्मिन कर सकते हैं कि क्या ये मेरे जो लेवल के बच्चे हैं, मेरी क्लास के बच्चे हैं, मेरे जो क्लास में बच्चों की उम्र है, क्या ये किताब उसके मुताबिक है, वो उन्हें इमोशनली टच करेगी, या साइंस का ये कॉन्सेप्ट मुझे उन्हें पढ़ाना चाहिए ताकि उनकी इससे Emotional Engagement हो सके और वो उस कहानी या कॉन्सेप्ट को एंड तक समझ सकें। आप डिटर्मिन कर सकते हैं, आप कहानी के कंपोनेंट देख सकते हैं कि कैरेक्टर कहाँ है, सेटिंग कहाँ है, इश्यूज़ कहाँ हैं, क्या वो रियल है, क्या वो एक्सेसिबल है, आ, ये जो एडवेंचर है वो साइंस का ये किस किस्म का एडवेंचर है, क्या ये एंटरटेनिंग है, क्या बच्चों को इंगेज करेगा या नहीं करेगा। आप असेस कर सकते हैं कि जो तस्वीर उसके अंदर हैं वो एस्थेटिकली प्लीजिंग है और बच्चे उसे देखना चाहेंगे, छूना चाहेंगे, उसे बाहर निकालना चाहेंगे। आप सर्च कर सकते हैं ऐसे करेक्टर को इस कहानी में कि आ, क्या वो वैरायटी ऑफ कल्चर्स के थ्रू इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचा रहा है, जिसमें वैरायटी ऑफ कल्चर्स में इस चीज़ या कॉन्सेप्ट के बारे में क्या व्यूज़ हैं, क्या पॉइंट हैं, या ये कॉन्सेप्ट कैसे वहाँ पे दिखता है, तो डेफिनेटली वो कहानी इंगेजिंग होगी। सोशल एंगेजमेंट।
हमारा लास्ट पॉइंट ऑफ व्यू है और इसके अंदर हम देखेंगे इस पॉइंट के अंदर कि क्या सवाल है हमारे सामने। सवाल है, is the story structure and content of the book appropriate and meaningful read aloud and discussion in the classroom? Does this promote children social engagement? क्या ये कहानी का स्ट्रक्चर और कंटेंट ऐसा है कि मैं इस कहानी को बाआवाज़ बुलंद क्लास में पढ़ूं और बच्चे इसको सुनें और इंगेजिंग हो? और क्या ये कहानी का स्ट्रक्चर और प्लॉट ऐसा है कि वो बच्चों को सोशल Engagement में सवाल जवाब करने में मजबूर करे? सोशल Engagement के लिए easy to follow up story books होनी चाहिए, जिसको पढ़ना आसान हो, जो बहुत लंबी ना हो, जो छोटी हो और आ, उसमें इस किस्म की इंफॉर्मेशन हो जिसे ना सिर्फ सुनना आसान हो बल्कि उसको रिटेन रखना भी आसान हो। एग्जाम्पल में हमारे पास आ जाती हैं कुछ इस किस्म की टेक्स्ट आ जाते हैं जिसके अंदर मिनिमम इंफॉर्मेशन हो और वो इन्फॉर्मेशन एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में हो, यानी मुश्किल से आसान, कम से ज़्यादा, या डेट वाइज हो, डेफिनेटली उसको याद रखना आसान हो जाता है और उसको पढ़ना बावाज़ बुलंद पढ़ना आसान हो जाता है और वो सिस्टमेटिक हो, सेमेंटिकली और स्ट्रक्चरली स्ट्रॉन्ग हो, कॉम्प्लिकेटेड ना हो। सोशल Engagement के लिए ज़रूरी है कि बच्चे आपसे सुने, आप उनको सुना रहे हों और वो आपके साथ इंगेज हो और आपस में डिस्कशन करें, कि वो रिलेटेबल हो, वो एंटरटेनिंग हो, आ, उसके अंदर बच्चे डिस्करेज ना हो बल्कि इंकरेज हो, उनका दिल चाहे कि वो क्लासरूम डिस्कशन में पार्टिसिपेट करें। उसकी वोकेबलरी ऐसी हो कि जो बच्चे आपस में डिस्कस कर सकें और कन्वर्सेशन एक दूसरे से डायलॉग को बिल्डअप कर सकें। डेफिनेटली जब आप ऐसी किताब लेंगे तो उस किताब के साथ आप ये भी देखिएगा कि आपके करिकुलम में वो कॉन्सेप्ट मौजूद होने चाहिए ताकि बच्चे जो हैं वो करिकुलम के भी माइलस्टोन्स जो हैं अचीव करते चले जाएं और वो उस स्टोरी को भी इंजॉय करते जाएं, कहानियों की सूरत में उसको एक्सटेंडेड फॉर्म में भी पढ़ते चले जाएं।